हेलो मेरे दोस्तों, chandrayaan 3 मिशन की सक्सेस के बाद इसरो का एक और बड़ा मिशन तैयार है, जिसे हम aditya -L1 के नाम से जानते हैं। आज की वीडियो में हम aditya -L1 के बारे में सब कुछ जानेंगे, तो वीडियो शुरू करते हैं। aditya -L1 नियोजित भारत का पहला सौर मिशन है। पहले इसका नाम आदित्य वन था, जिसे अब बदलकर aditya -L1 mission कर दिया गया है। सूर्य का अध्ययन करने के वैज्ञानिक अभियान के लिए एस्ट्रोसैट के बाद यह इसरो का दूसरा अंतरिक्ष आधारित खगोल विज्ञान मिशन है। aditya -L1 का उद्देश्य सूर्य के कोरोना, क्रोमोस्फीयर और फोटोस्फीयर का अध्ययन करना है। इसके अलावा यह सूर्य से निकलने वाले कण प्रवाह और चुंबकीय क्षेत्र की ताकत की भिन्नता का अध्ययन करेगा। अब हम जानेंगे aditya -L1 में L1 क्या है। दरअसल धरती से सूरज की दूरी तकरीबन 15 करोड़ किलोमीटर है। इस दूरी के बीच पांच लैग्रेंज पॉइंट्स हैं। इन्हें L1, L2, L3, L4 और L5 point के नाम से जाना जाता है। इनका नाम 18वीं सदी के इतालवी खगोलशास्त्री और गणितज्ञ जोसेफ लुई लैग्रेंज के नाम पर रखा गया है। L1, L2, L3 स्थिर नहीं है, इनकी स्थिति बदलती रहती है, जबकि L4 और L5 point स्थिर है और अपनी स्थिति नहीं बदलते हैं। L1 इसका पहला पॉइंट है जो धरती से 15 लाख किलोमीटर दूर है और L1 को लीग्रेज पॉइंट वन कहा जाता है। एक प्रश्न आप सबके मन में आ रहा होगा कि मिशन के लिए L1 point को ही क्यों चुना गया? तो L1 को इसलिए चुना गया क्योंकि L1 एक ऐसा स्थान है जहां से सूर्य का चौबीसों घंटे अवलोकन किया जा सकता है। ये वो जगह है जहां धरती और सूरज के गुरुत्वाकर्षण के बीच एक बैलेंस बन जाता है। धरती और गुरुत्वाकर्षण के बीच बैलेंस होने से एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बन जाता है। इस फोर्स की वजह से कोई भी स्पेसक्राफ्ट एक जगह स्थिर रह सकता है। इसके अलावा इस स्थान को दिन और रात की साइकिल प्रभावित नहीं करती। यहां से सूरज सातों दिन और 24 घंटे दिखाई पड़ता है। वहीं ये पॉइंट पृथ्वी के नजदीक है और यहां से संचार में काफी आसानी होती है। इस कारण ये स्थान स्टडी के लिहाज से अच्छा माना जाता है। अब हम जानेंगे aditya -L1 के पेलोड के बारे में। aditya -L1 के उपकरणों को सौर वातावरण मुख्य रूप से क्रोमोस्फीयर और कोरोना का निरीक्षण करने के लिए ट्यून किया गया है। इन सीटू उपकरण एलएच पर स्थानीय वातावरण का निरीक्षण करेंगे। जहाज पर कुल सात पेलोड हैं, जिनमें से चार सूर्य की रिमोट सेंसिंग करते हैं और तीन इन सीटू अवलोकन करते हैं।